Hello friends, welcome to my channel VPS travel और मैं आपका फ्रेंड राहुल शेरावत स्वागत करता हूं आप सभी का एक नई वीडियो में। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप USA appointment 2023 और 2024 के अंदर आप appointment ले सकते हैं और इसके अलावा हम कुछ बेसिक चीज़ें जानेंगे जो भी हमारे मित्र रहे हैं appointment को लेकर, वो सभी मैं क्लियर करूंगा इस वीडियो के अंदर। तो नंबर वन है कि आप appointment कैसे लें बिना किसी एजेंट को पैसा दिए। दूसरे नंबर पर हम जानेंगे कि Emergency appointment कैसे लेते हैं, अगर आप No Show हो जाते हैं तो उस केस में क्या करें। इसके बाद हम जानेंगे कि Reschedule ऑप्शन अगर आपको नहीं शो हो रहा है तो उस केस में क्या कर सकते हैं। इस वीडियो के एंड में हम ये जानेंगे कि अगर आपने रॉन्ग कैटेगरी के अंदर appointment ले ली है तो किस तरह उस appointment को आप चेंज करेंगे। तो अब हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो नंबर वन पर आ जाते हैं appointment without paying any money to any agent, कि हमें किसी एजेंट को पैसा नहीं देना है तो उसके लिए क्या करना होगा वो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं सबसे पहले आपको टिप्स बता देता हूँ कि जब आप appointment schedule करते हैं तो क्या-क्या चीज़ें आपको करना होगा। सबसे पहले आपको लॉगिन करना है three times in a day. अगर आप ये फॉलो नहीं करेंगे तो आप जो है सेवेंटी टू आवर्स के लिए ब्लॉक हो जाएंगे। जब भी आप appointment ले रहे हैं सेकंड, आप स्टॉप वॉच यूज़ कीजिए। इसका फीचर मैं आपको बताऊंगा कि क्या बेनिफिट होता है जब आप ये करते हैं। दोस्तों, जब हम appointment schedule करने के लिए CGI portal को लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर हमें जो लोकेशन दिखाई देती है appointment के लिए, तो नंबर वन पर वहाँ पर चेन्नई होता है। उसके बाद वहाँ पर आपको सेकेंडली दिल्ली शो होता है। इसके अलावा आपको दो सेंटर और शो होते हैं, जिसमें थर्ड वन है मुंबई और फोर्थ वन आपका आ जाता है, और सबसे एंड में जो हमारा सेंटर आ जाता है वो है हैदराबाद। और ये चार बेसिकली सेंटर हैं जहां से आप appointment schedule कर सकते हैं। दोस्तों, appointment के दो टाइप है। नंबर वन है कि अगर आप फर्स्ट टाइम वीज़ा अप्लाई कर रहे हैं तो उस केस में आपको क्या करना होता है, आपको VFS Global fingerprints के लिए जाना होता है। और सेकंड वन, आपको एम्बेसी में आपको अपीयर होना होता है इंटरव्यू के लिए। तो ये दोनों कंडीशन आपको फुलफिल करनी होती है। इसके बाद आ जाता है आपका ऑप्शन ड्रॉप बॉक्स का। इसमें क्या होता है, आपको डॉक्यूमेंट्स कैरी करना होता है VFS Global में और वहाँ पर जाकर आपको जस्ट सबमिट करना होता है। इसमें आप एप्लीकेबल तभी होते हैं जब आपकी एज चौदह साल से कम या फिर आपकी एज अस्सी साल से ज़्यादा है, तो उस केस में आप एलिजिबल होते हैं। और इसके अलावा जो ऑप्शन होता है कि अगर आपके पास कोई प्रीवियसली वीज़ा है और जो कि पाँच साल से ज़्यादा पुराना नहीं है तो उस केस में आप एलिजिबल होते हैं।
दोस्तों, कुछ मेरे सब्सक्राइबर्स हैं, उनके क्वेश्चन रहते हैं कि क्या वह लोग अब outside India appointment schedule कर सकते हैं या नहीं। वह लोग अभी THAILAND में हैं, कुछ लोग सिंगापुर में हैं और कुछ लोग India से उस कंट्री में जाकर appointment लेना चाहते हैं। तो वो लोग बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, वो लोग appointment schedule कर सकते हैं। और अगर आप चाहें तो India के अंदर किसी भी सेंटर पर जाके आप अपना appointment schedule कर सकते हैं। आप वीएफएस और काउंसलेट की appointment आपको जो मैंने अभी प्रीवियसली लोकेशन बताई है, आप उनमें से किसी भी लोकेशन पर जाके अपना appointment कर सकते हैं। और इसके अलावा आप सेपरेटली किसी भी बायोमेट्रिक सेंटर, किसी भी एम्बेसी काउंसलेट के सामने जा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपने दिल्ली के लिए appointment की तो दिल्ली के अंदर ही आपको बायोमेट्रिक करना है। आप चाहें तो अगर आपको अलग-अलग लोकेशन की appointment मिल रही है, फ्लेक्सिबल हैं, बिल्कुल जाएं। तो अब हम जान लेते हैं कि क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं appointment बुक करने के लिए। तो आपको क्या करना है, जब आप उस पर सीजीआई वेबसाइट को लॉगिन करते हैं अपनी आईडी, तो हर 20 से 25 मिनट के अंदर स्टॉप वॉच लगाकर उसको रिफ़्रेश कीजिए और कोशिश कीजिए कि आप appointment जो है नाइट टाइम पर बुक करें। अब रिज़ल्ट जानते हैं इससे क्या होगा। दोस्तों, जब आप अपने पेज को 20 से 25 मिनट में आप रिफ़्रेश करते हैं तो उसके बाद क्या होता है कि आपको मैक्सिमम टाइम मिलता है उस पेज पर लॉगिन होने का, क्योंकि अगर आप 3 बार आप लॉगिन लॉग आउट करते हैं तो उसके बाद आपका अकाउंट है वो फ्रीज़ हो जाता है। पर अगर आप 20 से 25 मिनट के अंदर आप रिफ़्रेश करते हैं तो आप मैक्सिमम टाइम आप लगभग उसको 9-10 घंटे तक भी आप उसको खींच सकते हैं अगर आप ये स्टेप फॉलो करते हैं तो। नेक्स्ट जो मैंने आपको नाइट में लॉगिन करने के लिए बताया उसका रीज़न ये है क्योंकि जब आप नाइट में लॉगिन करते हैं उस टाइम पर लेस ट्रैफिक होता है और India और यूएस के जो टाइम जोन है वो दोस्तों अब बिल्कुल अलग-अलग है। यहाँ पर दिन हो रहा है तो वहाँ पर रात होता है। तो इस वजह से अगर आप रात टाइम पर आप शेड्यूल करेंगे appointment तो उस टाइम पर आपके स्लॉट्स ओपन के चांसेस ज़्यादा हैं और India में उस टाइम पर ट्रैफिक भी कम होता है, जिस वजह से आपके appointment लेने के चांसेस बढ़ जाते हैं। दोस्तों, नेक्स्ट हम हम जान लेते हैं Emergency appointment के बारे में कि कैसे आप Emergency appointment ले सकते हैं। तो Emergency appointment जो होती है जनरली दो टाइप के लोगों के लिए होती है, या तो उनका मेडिकल रीज़न होता है जिसमें डिमाइस किसी मृत्यु हो गई है, या फिर कोई मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए किसी पर्सन का यूएस जाना बहुत ज़रूरी है। अब दोस्तों नेक्स्ट जो आ जाता है वो बिजनेस मीटिंग का होता है या फिर क्लाइंट मीटिंग। इसमें क्या होता है कि आपकी जो मीटिंग होती है यूएस में किसी भी क्लाइंट के साथ और वहाँ का क्लाइंट चाहता है कि आप वहाँ पर मीटिंग में कैसे भी पहुँचें, तो उस केस में क्या होता है कि वो लोग लेटर हेड पर आपको मेंशन करके देते हैं कि आपका मीटिंग में आना बहुत ज़रूरी है। और इसमें क्या होता है कि चांसेस थोड़े से कम होते हैं। वहीं अगर हम बात करें मेडिकल रीज़न, डिमाइस और ट्रीटमेंट के, इसमें appointment मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं।
दोस्तों, अभी हाल फिलहाल में क्या हुआ था, एक रॉन्ग कैटेगरी appointment हमने चेंज करवाया था। तो उसमें क्या हुआ था कि एक क्लाइंट ने गलती से appointment गलत कैटेगरी में ले लिया था और आप देख सकते हैं ये जो हमने आगे फीडबैक दिया था और फिर उनका रिवर्ट में एम्बेसी की तरफ से ये स्टेप्स आए थे कि आप क्या कर सकते हैं उस केस में। तो नंबर वन, आपको क्या करना है कि जो पहले जो गलत appointment schedule हुई है उसको कैंसिल करना होगा और याद रहे कि ये जो appointment है आप 24 घंटे पहले तक आप कैंसिल कर सकते हैं। थर्ड वन, आपको जिस कैटेगरी में appointment चाहिए उस कैटेगरी में आप appointment schedule कर लीजिए। नेक्स्ट, अब हम जान लेते हैं कि अगर आपको Reschedule ऑप्शन शो नहीं कर रहा है तो उसका क्या रीज़न हो सकता है। दोस्तों, Reschedule शो ना करने के कई रीज़न हो सकते हैं। नंबर वन हो सकता है कि आप जो appointment schedule कर रहे हैं वो चौबीस घंटे पहले जो कि पहले appointment schedule हो चुकी है उससे 24 घंटे पहले आप उसको Reschedule करने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरा हो सकता है कि कई बार कि आपने जितने भी नंबर ऑफ़ अटैम्प्ट्स थे सारे यूज़ कर चुके हैं, जिस वजह से भी कई बार आप appointment reschedule नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, एक सिचुएशन आ जाती है No Show की। उसमें क्या होता है कि एप्लीकेंट किसी वजह से appointment पर नहीं जा पाता और जिस वजह से वो Reschedule करने की कोशिश करता है तब नहीं कर पाता है। तो उसमें क्या करना है, सबसे पहले आपको एक मेल ड्रॉप करना है एम्बेसी को और रीज़न बताना है कि किस वजह से आपने appointment अटेंड नहीं की है। तो इस केस में क्या होता है, एम्बेसी आपको appointment देती है अगर आपके पास रिस्केड्यूलिंग का ऑप्शन होता है तब। और इसमें क्या होता है कि आपको appointment मिलती है 90 डेज़ के बाद जो आपकी प्रायर appointment है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो आज का बहुत अच्छा लगा होगा और आप मुझे कमेंट में करके बताएं कि आपको क्या टॉपिक सबसे ज़्यादा अच्छा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much friends.